अव्यक्त शिक्षाओं का अन्मूल ये खजाना हर दिल पे लिख दिया है जिन्दगी का अफसाना अमूल ये रतन अमूल ये रतन अमूल ये रतन ये श्रंखला सर्व आत्माओं के पेता परमात्मा शिव के द्वारा उचारित महावाक्यों के संकलन पर आधारित है ओम शांते गौडलिवोर स्टूडियो द्वारा प्रस्तत अमूल ये रतन में आप सभी का हार्दिक स्वागत है अजहर इंसान छोटा हूँ या बड़ा अपने जीवन में एक दूसरे से सम्मान प्राप्त करना चाहता है फोड़े समय के सम्मान के लिए इंसान धन भी खर्च करता है परन्तु परमात्मा बताते हैं कि सदा काल का और सच्चा सम्मान प्राप्त करने का आधार है सदा स्वमान में रहना आज इश्वरिय महवाक्यों द्वारा हम भिन भिन स्वमानों वो स्वमान धारी आत्मा के लक्षणों को गहराई से समझेंगे और इन महवाक्यों के सफश्टी करन के लिए हमारे मद्दे हैं प्रजापिता ब्रह्मा कुमारिज ईश्वरिय विश्विध्याले के परिष्ठ राजयोगी शिक्षक आदर्नी राजुभाई सहाब। आपका आज के अपिसोड में बहुत बहुत स्वागत है। अब आज हम बात करेंगे 30 नवंबर 79 के महावाक्यों पर इसका टॉपिक है सौमानमिस्थित आत्मा के लक्षन। ऐसा पर्मात्मा कहते हैं कि एक बेहद के बाप के इतने बच्चे ऐसे योग्य बनते हैं। अब सोचो कि सभी कितने पदमा पदम भाग्यशाली हैं। अब तक भी भक्त लोग आप नंबरवार देवता धरम की आत्माउं के दर्शन के लिए प्यासे हैं। जेतन में ऐसे भाग्यशाली बने हैं, ऐसे योग्य बने हैं, तब तो अभी तक भी उनके दर्शन के प्यासे हैं। इसलिए बाप दादा को सोला हजार की माला के लास्ट दाने पर भी नाज है। चाहे कैसे भी हो, अलबेले पुरुशार्थी हो, मध्यम पुरुशार्थी हो या तीवर पुरुशार्थी हो। लेकिन बाप के बने, उजनी और गायन योग के बने, चुकि पारसनात बाप के संग में लोहे से पारस तो बन ही गए। पारस के वेल्यू जरूर होती है। इसलिए कभी भी स्वमान में अपने को कम नहीं समझना। तो सब स्वमान की इस उची स्थेती को थोड़ा और स्पष्ट करें। क्योंकि जब हम परमात्मा के बच्चे बनते हैं, उनकी पालना में आते हैं, चले पुटसार्थ हमारा कभी कम भी होता है, कभी ज्यादा होता है। परमात्मा कहते हैं, बच्चे बने, संग में आये, तो संग का रंग तो लगता ही है। तो पारस के संग में लोहा अपने आप पारस बन जाता है, ऐसे ही परमात्मा कह रहे हैं कि अगर सोला हजार का लाष्ट मनका भी है, तो भी वो पूजनी और गायन योगी है, क्योंकि परमात्मा के कारे में किसी न किसी रूप में तो मददगार बना है, और एक बार मेरा पनका पुरसार्त है, मध्यम पुरसार्त है, तो पद में कमी हो सकती है, लेकिन एक पूजनी के रूप में गायन योगी तो बनी जाएगा, तो कुछने संगम उपर परमात्मा को पहचाना है, उसकी गोदली है, उसके संग के रंग में रहा है, तो उसके कारण उसका महत हो रही है तो पुरसारत के अधार से पदवी नहीं दुनिया के अंदर अलग-अलग हो सकती है लेकिन पूजनी और गायन योग में नमबर उसका भी आगे आ जाएगा करें अरी अपने पुरसारत को देखकर इनसान को अपना सौमान याद नहीं आता क्योंकि हम सोकते है कि शायद हम उस लेवल के नहीं है। इस उंचे स्वामान में इश्थित रहो, तो कभी भी जो कमजोरी हैं भी वो समात्थ हो जाएंगे. बिलकुल, परमात्म कहते हैं कि स्वामान में रहने वाला कभी भी अभिमान में नहीं आ सकता, वह सदा निर्मान होता है, जितना बड़ा स्वामान उतना ही हांजी में निर्मान, स्वामान वाला सबको मान देने वाला दाता होता है, छोटे बड़े ग्यानिया ग्यानी, या मायावश गुणवान हो या कोई एक दो अवगुणवान भी हो अर्थात गुणवान बनने का पुरिशार्थी हो लेकिन स्वमान वाले सभी को मान देने वाला दाताव होते हैं वर्तमान समय जो अपने उंचे नसे स्वमान में रहते हैं, उसमें देह मान नहीं है, क्योंकि आत्मा का मांस्वा माना मैं आत्मा, तो आत्मिक स्वरूप में जो इस्थित रहता है, अपने उस आत्मा के स्वमान में जो रहता है, कि मैं एक स्रेष्ट आत्मा हूं, महान आत्म हूँ तो महानता यही है कि उसके अंदर निर्मानता है। vert. अगर उसका अपना अभिमान है माना वू दे भिमान है। स्वामान नहीं है तो जहाँ स्वामान है आत्मिक की इस्थिति वाला मान है वह आत्मा री दूसरों को मान दे सकती है, सब को रिस्पेक्ट देगी, चाहे वो कमजोर हो, माया वस हो या माया जीत हो, किसी भी प्रकार की आत्मा उसके संबन संपर्क में आएगी, अपनी स्रेष्ट इस्थिति के आधार से उसको मान देगा, क्योंको उसको अपना देह जमान नहीं है, जिसको देह मान होता है, वो दोसरों को रिस्पेक्ट नहीं दे पाते हैं, मान नहीं देते हैं, वो समझते हैं, मैं ही सब कुछ हूँ, तो मैं पन जो देह मान वाला उल्टा नसा, वो अवग्याएं कराता है, आजी करने नहीं देता है, और दोसरों का रिस्पेक्ट रखने नहीं देता लेकिन जो स्वमान में रहता माना आत्मिक इस्थिति के मान में रहता है आत्मा को इतने उंचे नसे में रखता है कि मैं हूँ कौन किसकी बच्ची हूँ उस स्वमान में रहने के कारण वो दूसरों को मान देता है और आगे बढ़ा करके चलता है तो उसको खुद सब का सम्मान प्राप्त होता है एक बहुत अच्छी बात है कि ये सम्मान आज हम दूसरों से चाहें कि ये मुझे सम्मान दे परमात्मा कहता है सम्मान मांगने की चीज नहीं है तुम अपने स्वमान में रहो तो अपने आप सब का सम्मान प्राप्त होता रहेगा मान मांगने से नहीं मिलता मान देने से प्राप्त होता है तो अगर हम दूसरों को मान दे रहे हैं हाँ जी हाँ जी करके उसको आगे बढ़ा रहे हैं तो हमें अपने आप मान प्राप्त होगा, तो मान की इच्छा छोड़ करके हम अपने उंचे स्वमान में इस्थित रहें, आत्मा कितनी स्रेष्ट और भागिवान है, जो भगवान की छत्रचाया के अंदर पढ़ रही है, इससे बड़ा स्वमान और क्या हो सकता है, इंसान स् संकल्पों को वियर्थ गवाता है, उससे बहतर है कि हम अपने स्वमान की स्थिती में स्थित रहने का संकल्प करें, उससे अपने आप मान प्राप्त होता रहे, प्रमात्मा कहते हैं कि तभी किसी प्रकार की आत्मा के प्रती संकल्प मात्र भी रॉब में नहीं आएंगे, यह ऐसा क्यों? ऐसा करना नहीं चाहिए, होना नहीं चाहिए. जान यह कहता है क्या? यह भी सूक्ष में रोब का अंश है. अभिमान की एक दूसरी बहुत सूक्ष निसानी है रोब. और रोब में जो चलते हैं, बात करते हैं, देखते हैं, पता चलता है, इसको अपना नसा है, और वो उल्टा नसा किसी न किसी का अपमान करा देता है, तो परमात्मा कहते हैं, जो सौमान में रहने वाली आत्मा हैं, उनको रोब भी नहीं आता, वो ऐसे नहीं कहते हैं, ये ऐ राक्ष कर देना माना अपना रोब, अपना हिंकार है, कट कर रहे हैं, किसको ऐसे नहीं करना चाहिए, ठीक नहीं चल रहा है, ये ठीक नहीं हो रहा है, कई बार अपनी बुद्धी का सुक्च मभिमान दूसरों को अपमानित कर देता है, इसलिए परमात्मा कहते हैं, जो सुम तक होंगी, यह परिवर्तन हो जाएगा, आज नहीं तो कट बदल जाएगा, इसी उम्मेद रख करके उसके पर बहुत रहम की बाहुना रखती है, रोब के आधार से उसकी बात को कट नहीं करती है प्रमात्मा कहते हैं कि आप सुमान धारी उन्य आत्मा हो, उन्य आत्मा का काम है गिरे हुए को उठाना, सहयोगी बनाना, नकी क्यों गिरा, गिरना ही चाहिए, कर्मू का फल भूग रहे है करेंगे तो जरूर पाएंगे सुमान धारियों के संकल्प में भी किसी के प्रती ऐसा संकल्प या बोल नहीं निकल सकता क्योंकि इतना सुमान में रहता है तो उसको ये नहीं लगता है कि ये क्यों गिर गया इसको नहीं गिरना चाहिए या गिरेगा ही ऐसा ही कर रहा था तो वो भावना उसकी गलानी की नहीं रहेगी क्योंकि जो पुन्य आत्माएं हैं वो ऐसे भी दुनिया में भी कहते हैं जो गिरता है गिर गया मानलो ठोकर किसी को लग गई तो उसको हाथ दे करके उपर उठाते हैं आप खड़े हो जाओ ऐसे ने उसको और ठोकर मार देंगे तो जो पुन्य आत्माएं हैं मानलो कोई कारण से कोई आत्मा ने किसी कमजोरी के बस संसकार के बस गलत कर लिया गिरावट में चला गया तो उसको भी अपना सहयोग दे करके अपना साथ दे करके उसको उठाने की कोसिश करेंगे यह रहम की भावना है ऐसा ने कहेंगी इसको तो ऐसा होना ही था हम तो जानते थे ऐसा ही इसके साथ होगा नहीं परमात्मा कहते हैं आप बच्चे उन्य आत्माएं हो रहम दिल आत्माएं हो अगर आपके परिवार के अंदर कोई भी आत्मा कमजोर है, किसी संस्कार के वसो करके कुछुछ इससे गल्तियां हो रही है, तो इसको गल्तियों को खतम करने के लिए उनको फैलाओ नहीं, बिल्कुल, उसा पड़मात्मा कहते हैं कि ऐसे पुन्यात्मा परवश को भी स्वतंत्र बनाएंगे रॉब का अंश भी नहीं होगा स्वमान धारी इसको कहा जाता है ऐसे को देह अभिमान कभी आ नहीं सकता ऐसा ही स्वमान अगर हमें रहता है तो उसमें देहमान ही ही नहीं क्योंकि देहमान माना मैं अपने आपको भूलाओं स्वमान माना मैं अपने स्वयस्थिति में इस्थित हूं स्वयस्थिति में इस्थित रहने वाली आत्माएं कभी भी देहमान में आकर कि किसी भी परवस आत्मा को भी कट नहीं करेंगे क्योंको पुन्य का काम करेंगे तो परमात्मा कहते हैं जो पुन्य आत्मा हैं किसी भी परवस आत्मा को देख करके उसके पर तो नफरत नहीं करेंगे गरणा नहीं करेंगे उसको सहयोग दे करके उस वसी बहुत इस्तिती से उसको उपर उठाने की कोशिस करेंगे पस अब आगे बढ़ते हैं तो परमात्मा कुमारों से बाचित कर रहे हैं परमात्मा कहते हैं कि जैसे ब्रम्हा आदिदीव है ब्रम्हा कुमार भी आदीरतन होंगे आदीदेव के बच्चे मास्टर आदीदेव आदीरतन समझेंगे तो अपने जीवन के मुल्ले को जानेंगे आप सब प्रभु के रतन इश्वर के रतन हो तो आपकी कितनी वैल्यो हो गई सदा अपने को आदीदेव के बच्चे मास्टर आदीदेव आदीरतन समझो तो जो भी कारे करेंगे वह समर्थ होगा व्यार्थ नहीं ये दो सवमान है जि मैं आदी देव का बञ्चा हूँ जो सृष्टी की आदी करने वाला है ब्रह्भा बाप उसकी मैं संतान माश्टर आदी देव हूँ और साथ साथ मैं भी जैसे ब्रह्मा बाबा ने नई स्रिष्टी की सुरुवात की, तो आदी में जो देवी दे होता हैं, उनको भी कहते हैं, ऐसे जो ब्रह्मा कुमार कुमारियां बनते हैं, वो आदी रतन हैं, क्योंकि ये आदी वाली आत्मा हैं, तो परमात्मा उन सब को कह कि जैसे आधी देव के बच्चे-Maastr आधी देव हो, ऐसे ही आधी रतन हो, रमा बाप के बच्चे हो. इस इसमृति में हम रहते हैं, आधी काल के जो पवित्र संसकार हैं, वो इमर्ज होते हैं. और विसेज करके जब परमात्मा कुमारों से मिलते हैं, और सिक्षाय देते हैं उनको कोई भी प्रकार से गाइट करते हैं, तो सबसे बड़ी बात है कि उनकी पवित्रता की स्टेज उंचे से उंची बने, कहीं पर भी द्रिष्टी व्रति चंचल न हो, उसके लिए वो अपने आधी सरूप की स्मृति दिलाते हैं, कि आप आधी सरूप में कितने पवित्र आत्माए हो, देवात्माए हो, आधी रतन हो, उसकी स्मृति अगर रखोगे, तो जो संसकार मद्दिकाल के आगे हैं, विकारी संसकार आगे हैं, उनके आपकी विजय हो जाएगे हम, कजब आगे वढ़ते हैं, तो पड़ आत्मा कहते हैं, कि, बंधन मुक्त की निशानी है, सदा योग युक्त, योग युक्त, बंधन मुक्त, जरूर होंगे, मन का भी बंधन नहीं, लोकिक जम्यवारी तो खेल है, बंधन की रीती से नहीं, लेकिन डारेक्शन खेल की रीती से हस कर खेलो तो छोटी-छोटी बातों में ठकेंगे नहीं अगर बंधन समझते हो तो तंग होते हो कुमार जीवन में परमात्मा हमेशा एक बात कहते हैं कि कुमार माना बंधन मुक्त केवल मन का बंधन नहीं होना चाहिए कई बार हम अपने बंधन अपने अप्रेट करते हैं अपने कुमारों को देखा है कि अगर कुमार लाइप में ज़्यादा अपने लोके के तरफ ध्यान देते हैं बहुत पत्र बिवहार, फॉन, सादा दिन, सारा दिन उसमें बिजी रहते हैं तो नेचुरल है कि माँ बाप या परिवार वाले उन पर अपना अधिकार रखते हैं वैसे जब अठारा साल के उम्र के बाद अपने पाओं पर आ जाते हैं तो उनको किसी भी परकार का बंधन कोई बांध नहीं सकता मन का बंधन नहीं तो परमात्मा कहते हैं अगर कोई जवाबदारी है भी सेवा की तो सेवा को खेल समझ करके करो उसमें परवस हो करके बहुत पश्चाताप करना, दुखी होना कि यह क्यों बंधन आ गया, यह बंधन बंधन नहीं है तो सेवा हैं आपका पार्ट है, खेल है और अगर अपने आपको निमित समझ रहे हो कि उसने मुझे कर्म के लिए सेवा के लिए भेजा है मैं तो निमित हूँ तो जवाबदार बाबा है परमात्मा है आप खेल की रिती से खेलो, कभी भी बंधन में नहीं बंधो तो आप सदा योग यूट रह सकते हो आपकी बुद्धी परमात्मा में लग सकती है नए तो कई प्रकार की जवाबदारियां जब हम समझते हैं मेरे मात पिता हैं, मेरे भाई बेने हैं मेरे ये जवाबदारी, मेरे जवाबदारी तो कई लोग अपने आपको कहीं न कहीं या प्रॉपरिटी में अपने आपको बांध लेते हैं या सम्मंधों में बांध लेते हैं लेकिन अगर उन सबसे मुक्त होना है तो हम खेल की रिती से पार्ट बजाएं अपना समझ करके नहीं लेकिन परमात्मा ने ये सेवा दी है क्यों क्या न करें बहुत हलके होकर क्यों पाट बजाए और न्यारे हो जाए तो हम बंधन मुक्त रह सकते हैं और बंधन मुक्त रह सकते हैं और बंधन मुक्त रह सकते हैं तो विधी पूरवक प्यार से बनाओ, तो बहुत अच्छा लगेगा। योगे कई बार पुमार जिवन में ये बहुत बड़ी माया आती है। कभी कोई बीमार हो गया या कोई ऐसा अलस से आ गया, तो भोजन नहीं बनाएंगे। अकेले रह रहे हैं छोड़ दो। तो परमात्मा कहते हैं, अकेला समझोगे तो ये सब प्रकार की बाते आएंगे। आप शिव बाबा के साथ कंबाइंड हो। और अगर ये समरत्ती रहती है कि मुझे अपने लिए नहीं उसके लिए तो जरूर बनाना ही है, भोग लगाना ही है। तो जब भोग लगाने के लिए बनाएंगे तो आप ही खाएंगे साथ में। तो परमात्मा अपने बच्चों को कब भी अकेलापन फिल नहीं हो। इसलिए कहता है, सदा कंबाइंड होकर के डबल समझ करके चलो। उमारों को खास कह रहे हैं कोई भी प्रकार की अकेलापन से माय आएगी। संकल पायागा कोई साथी होता। परमात्मा कहता है साथी अमर अविनासी आपको मिला हुआ है। उसको अपने सदा साथ रखो और उसके लिए जो कर रहे हो कोई भी कारी करो, उसको सामने रख करके करो तो कभी अकेलापन फिल नहीं होगा। प्रमातमा कहते हैं किसी भी बात में क्यूं क्या वह करते हैं, जो मास्टर तरिकाल दर्शी नहीं, जो तीनों कालों को जानते हैं, वह क्यूं क्या नहीं करेंगे? प्रश्न वहीं उठता है जहां पर भविसी इसपष्ट दिखाई नहीं देता, पता नहीं कल क्या होगा, कई सोचने लगते हैं, कल मैं बीमार पढ़ जाओंगा, तो कौन मुझे पानी देगा, कोई तो सहीयोगी चाहिए, कोई साती चाहिए, इसलिए चलते चलते कुमारों पर बंधन बांद लेते हैं, पर परमात्मा कहते हैं, जो तिरकाल दर्सी हैं, कभी सोचते ही नहीं है, क्या होगा, सब अच्छे से अच्छा होगा, कोई नो कोई बाबा अपने आप अगर हमारा निश्य पक्का है, तो कहीं न कहीं से सहीयोग दिला देगा, कभी अकेला होन क्या होगा आप तरिकालधर से श्टेज में रहो जो होगा सब अच्छे से अच्छा होगा बाबा हमारा साथी है हमेशा कोई न कोई सायोग प्राप्थ होता रहेगा तो सब पड़ मात्मा कहते हैं कि कुमारी को कहते हैं सौ ब्राम्वनों से उत्तम एक कन्या और कुमार कितनो से श्रेष्ट है, साथ शीतलाओं के साथ एक कुमार दिखाते हैं, तो आप साथ सो ब्रामभणों से उत्तम हुए। ठाल भ्र o पुजा जाता है तो इसलिए अगर अगर कुमारी सोब रामभणों से उत्तम है, तो जब साथ के बीच में आप की पूजा हुरें तो आप तो साथ सो observ कुमारियों से बिस्थेश्ट होगए है। इसलिए अपनी महानता को, अपने सौमान को सदा कायम रखो, कभी भी किसे से भेट नहीं करो कि ये मेरे से आगे हैं, आप रेस करो, आप अपनी अच्छी इस्थिति बनाओ, आपके द्वारा कई परकार की सेवाइं हो सकती हैं, इसलिए परमात्मा जब कुमारों से मिलते हैं तो उनके कई विसेश्थाएं सुनाते हैं, कुमारियों की विसेश्थाएं अपनी हैं, और कुमारों की विसेश्थाएं अपनी हैं, जिस इस्थान पर कुमारों के अच्छे संगठन हैं, वहां बहुत अच्छी सिवाओं का विस्तार हुआ हैं, लेकिन सिर्प उनके अंद इसलिए मर जीवा बनो, पुराने संसकारों से मर जीवा, कोई भिविग्न आपके लिए पाठ है, आप उनके अनुभवी बनते बनते पास्विदाउनर हो जाएंगे, कुछ भी होता है तो उसे पाठ ले लेना चाहिए, क्यूं क्या में नहीं जाना चाहिए कई प्रकार के पेपर हम सब के सामने आते हैं, लेकिन यह हमें पाठ पढ़ाने के लिए आए हैं, हमारे क्लास को आगे बढ़ाने के लिए आए हैं, अगर इस प्रकार की एक संकल्प में भावना रहती है, तो क्यों क्या कैसे में नहीं जाते हैं, बात यह तो इसके सामने नही हर एक के सामने कोई प्रस्न आते ही हैं, लेकिन अगर हम उन्स प्रस्नों में उलज गए ऐसा क्यों हो रहा है, मेरे साथ ही ऐसा क्यों हो रहा है, तो कमजोर संकल्ब और कमजोर बना देंगे, इसलिए परमात्मा कहते हैं, कोई भी पेपर, किसी भी प्रकार की बात आती है, मान यहां पर ही फेल होते हैं तो परमात्मा कहते है अगर मान लो कोई बात आई है तो उससे पाठ ले लो उससे सीख करके आगे बढ़ जाओ उन प्रसλों में उलडें क्यों हैं किस लिए कहते हैं हमने तो कुछ किया ही नहीं किया तो नहीं कर दो, उसकी बात को सिद्ध क्यों कर जिद्ध क्यों कर रहे हो, उसे सीख लो, कि आगे के लिए हम ध्यान रखेंगे, तो आगे बढ़ जाओगे, इसलिए परमात्मा हम सब को ये विधिया बताते हैं, कि कोई भी बात, माया की किसी भी प्रकार का पेपर को पेपन न समझ करके, उसको पाठ समझ करके आगे बढ़ दर्शकों आज के अपिसोड में हमने समझा कि स्वमान में रहने वाला कभी भी देहे अभिमान में नहीं आ सकता, वह सदा निर्मान रहता है, सभी को मान देता है और रहम दिल होता है, परमात्मा ने कहा कि सदा समर्थी रहे, कि हम स्वयम आदिदीव ब्रम्भा की संतान, म आस्टर आदीदेव, आदीरतन है, तो हमारा कोई भी कार रहे, व्यर्थ नहीं होगा, हम सदा समर्थ रहेंगे। परमात्मा ने कहा कि कोई भी विगन आए, तो उससे हम पाठ पढ़े, न कि क्यों क्या में जाए। तरशकों आज के एपिसोड से संबंधित, यदि आपके मन म कोई भी प्रशन है, तो आप हमें इमेल कर सकते हैं, हमारा इमेल आईडी है amolleratna at the rate godlywoodstudio.org अगले आपिसोड में एक और अव्यक्त मुर्ली के साथ, आप सभी के समक्षम फिर हाजिर होंगे, तब तक इलिए लेते हैं इजाज़त, उम शान्ति! कारण सभी को मान देने वाली दाता होंगे, संकल्प में भी रौब नहीं होगा, उन्य आत्मा अर्थात, किसी के पाप को भी परिवर्तन कर दें, उनका काम है गिरे हुए को उठाना, सहियों की बनाना, साबधान, जैसे एक घंटा सपल करते हो, तो लाख गुणा जमा होता है, वैसे ही, वेस्ट करने से लाख गुणा घाटा भी होता है, अधिक जानकारी के लिए संपर करें, अमुल्यरतन गौडलीवुड स्टूडियो, मनमोहिनीवन, शान्तीवन पोस्ट, आवुरोड 307510, डिस्टिक्स सिरोही, राजिस्थान, इवेल आईडी है, अमुल्यरत इस श्रंकला को प्रजापिता ब्रह्मा कुमारीज इश्वरिय विश्व विद्यार लेके सेवा केंदरों पर, क्लास में नियमित रूप से चलाने के लिए गौडलीवुड स्टूडियो से संपर्क करें